नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में, OnePlus Nord N20 SE vs Tecno Power Neo का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की, दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, Nord N20 SE में 6.45 इंच जबकि Power Neo में 6.74 इंच की लेंथ मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो, Nord N20 SE में 187 इंच जबकि Power Neo में 2.95 इंच जबकि Power Neo में 3.04 इंच की विडियो की वेट की तो, Nord N20 SE में 187 ग्राम्स जबकि Power Neo में 212 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो कि Nord N20 SE से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को compare करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में same ही IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है Aspect Ratio Nord N20SE में 20 Ratio Nord जबकि Power Neo में 20.5 Ratio 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Nord N20SE में 6.56 Inches जबकि Power Neo में 6.8 Inches मिलती है डिस्प्ले रेसलूशन Nord N20SE में 720 x 1600 और Power Neo में 720 x 1640 मिलता है Screen to Body Ratio Nord N20SE में 84.57 प्रतिशत जबकि Power Neo में 83.1 चे प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो Nord N20SE में 266 Pixel प्रतिश जबकि Power Neo में 263 Pixel प्रतिश मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जो की Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें Man Camera की तो Nord N20SE में 2 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है और Power Neo की बात करें तो इसमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Second Camera और आखिर में AI Lens देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो दोनों फोन में साथ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी की सेलफी कैमरा की तो दोनों फोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU दोनों phone में same ही Power Ge830 देखने को मिलता है Chipset की बात करें तो Nord N20 SE में MediaTek Helio G35 और Power Neo में MediaTek Helio G25 मिलता है बात करें RAM की तो Nord N20 SE में 4GB जबकि Power Neo में 6GB RAM मिलती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो Nord N20 SE में 64GB जबकि Power Neo में 126GB storage मिलती है Expandable Memory की बात करें तो Nord N20 SE में up to 1TB जबकि Power Neo में up to 512GB है Operating System की बात करें तो Nord N20 SE में Android V12 जबकि Power Neo में Android V11 देखने को मिलती है Battery Nord N20 SE में 5000mAh जबकि Power Neo में 6000mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं Colors की बात करें तो Nord N20 SE में 2 Colors जबकि Power Neo में 3 Colors option मिलते है Sub Information देखने के बात करें Price की तो Nord N20 SE 4GB RAM 64GB Storage के साथ 14,990 रूपीस में मिल जाता है और बात करें Power Neo की तो 6GB RAM 128GB Storage के साथ 13,780 रूपीस में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Cons यानी की फायदे और नुकसान की तो Nord N20 SE आगे है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में Power Neo आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें Oppo A76 है दूसरा Tecno Spark 9 है तीसरा Tecno Spark 9T है और Last Competitor Phone की बात करें तो उसमें Tecno Spark 8C है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना